नमस्कार, मैं Rakesh Kumar, assistant professor Bhagwan Adinath college Lalitpur से बीएड डिपार्टमेंट से हूँ। हम लोग बीएड का सेकेंड ईयर पढ़ रहे हैं, सेकेंड ईयर का फर्स्ट पेपर पढ़ रहे हैं, भारतीय शिक्षा के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य। इसका थर्ड यूनिट पढ़ रहे थे। थर्ड यूनिट में हम लोग अध्ययन चर्चा कर रहे थे माध्यमिक शिक्षा आयोग, Mudaliar आयोग उन्नीस सौ बावन तिरपन की, जिसमें हम लोगों ने पिछली कक्षाओं में जाना Mudaliar आयोग क्या है, इनकी रिकमेंडेशंस को जाना, कुछ रिकमेंडेशन की चर्चा की थी। उसके बाद उनकी और जो बाकी शेष रिकमेंडेशन है उनकी चर्चा हम लोग आज अभी करेंगे। तो आज हम चर्चा कर लें माध्यमिक शिक्षा आयोग के अकॉर्डिंग स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा पर आयोग के क्या सुझाव रहे, विद्यालय और पुस्तकालय के लिए क्या सुझाव रहे, अनुशासन और चारित्रिक विकास के लिए क्या सुझाव रहे, तो इनकी चर्चा हम लोग आज प्रयास करेंगे इसको करने का। तो आज हम सबसे पहला इनकी सिफारिश, आज के इसकी सिफारिश की चर्चा करें, स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा पर आयोग के सुझाव। <clears throat> इसमें देखिए उन्होंने कहा, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने सबसे पहले इसमें कहा कि साल में, वर्ष भर में कम से कम एक बार सभी विद्यार्थियों का चिकित्सकीय परीक्षण किया जाना चाहिए, जिससे उनकी कमियों का पता लग सके और उनकी कमियों की पूर्ति की जा सके, जिससे उनका स्वास्थ्य और शारीरिक फिटनेस बनी रहेगी। ये अनिवार्य कंपलसरी होना चाहिए उन्होंने कहा। दूसरा, दूसरा इसमें उन्होंने कहा कि बालकों के लिए पौष्टिक भोजन की व्यवस्था करनी चाहिए। अगला पॉइंट इसमें कहा कि शिक्षकों को ऐसी सुविधाएँ दी जाएँ कि वो छात्रों को शारीरिक प्रशिक्षण दे सकें। अगला पॉइंट इसमें कहा कि स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत छात्रों को शरीर विज्ञान और स्वास्थ्य विज्ञान विषय पढ़ाने चाहिए। अगला पॉइंट इसमें चर्चा की विद्यालय एवं पुस्तकालय संबंधी सुझाव के लिए। तो विद्यालय के लिए कहा गया कि विद्यालय जो है, जब विद्यालय का निर्माण किया जाए तो विद्यालय को जो शहरी वातावरण है उस शहरी वातावरण से दूर एकांत में शोरगुल रहित वातावरण में विद्यालय निर्मित किए जाने चाहिए।
अगला इसमें पॉइंट बताया है कि विद्यालय में एक पुस्तकालय की व्यवस्था होनी चाहिए और पुस्तकालय के लिए पर्याप्त स्थान होना चाहिए। अगला पॉइंट इसमें बताया कि विद्यालय में पुस्तकों का अच्छा संग्रह होना चाहिए। विद्यालय में पुस्तकों का अच्छा संग्रह होना चाहिए तथा उसमें छात्रों के लिए अध्ययन करने की भी विशेष सुविधा होनी चाहिए। अगला पॉइंट इसमें कहा कि पुस्तकालय में अच्छे फर्नीचर, साज सज्जा और की व्यवस्था होनी चाहिए। इसके बाद बताया गया कि पुस्तकालय जो है, ये पुस्तकालय छुट्टी के दिन भी खोले जाएँ, छुट्टी के दिन खोले जाएँ, के दिन भी खोले जाएँ और इसमें ये पुस्तकालय आम जनता के लिए भी खुले होने चाहिए। आम जनता में से भी कोई आके कोई बुक्स अगर पढ़ना चाहे तो वो वहाँ पढ़ सके, ये व्यवस्था होनी चाहिए। अगला पॉइंट इसमें जोड़ा अनुशासन और चरित्र निर्माण के विकास के लिए। तो इसमें बताया गया कि अनुशासन और चरित्र निर्माण का उत्तरदायित्व तो ये शिक्षक का है और शिक्षक को श्रेष्ठ चरित्र का निर्माण करना चाहिए, इसके लिए शिक्षक यथासंभव प्रयास करें। अगला पॉइंट इसमें बताया गया कि कक्षाओं में अनुशासन बनाए रखने के लिए उन्होंने कहा कि विद्यालय में एक छात्र परिषद, छात्र संसद या नायक प्रणाली, जिसे कहा गया नायक प्रणाली या मॉनिटर्स प्रणाली, मॉनिटर्स सिस्टम जिसे कहा जाता है, उन्होंने कहा कि ये इसकी स्थापना की जानी चाहिए, ये इसकी व्यवस्था की जानी चाहिए और टीचर के एब्सेंस में ये मॉनिटर जो है, मॉनिटर क्लास को डिसिप्लिन करे, ये इसका काम होना चाहिए। इसके बाद उन्होंने कहा कि छात्रों को विद्यालय में जिम्मे जिम्मेदारियां दी जानी चाहिए। जिम्मेदारियों के लिए उन्होंने कहा कि छात्रों से आप विद्यालय में उत्सव मनाएं, मेले, बाल मेला लगाएं, विद्यालय में समारोह बनाएं और विद्यालय में सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाने चाहिए जिनकी जिम्मेदारी छात्रों को दी जाए। क्योंकि देखिए, अगर छात्र को जिम्मेदारी देंगे तो वह अनुशासित रहेगा, उसे लगेगा ये मेरी ड्यूटी है, मुझे ये काम अच्छे से करना है।
और इन सारी चीज़ों में करने से एक दूसरा फ़ायदा ये भी है कि देखिए स्टूडेंट उसमें बिज़ी रहेगा और बिज़ी रहेगा तो वो उसका दिमाग अननेसेसरी नहीं चलेगा, गलत चीज़ों में नहीं चलेगा। तो इसके लिए उसमें आयोग ने कहा है कि छात्रों को आप इन को करिकुलर एक्टिविटीज़ इसमें शामिल रखें, बाल, बालकों को को करिकुलर एक्टिविटीज़ के माध्यम से वो उनमें बिज़ी रहेंगे, जिम्मेदार रहेंगे, बालकों में अनुशासन आएगा। उन्होंने कहा कि ये व्यवस्था करनी चाहिए। अगला पॉइंट इसमें जोड़ा उन्होंने कि विद्यालय में एनसीसी, स्काउट गाइड, समाज सेवा, खेल, खेलकूद, ये सारी चीज़ों का भी विद्यालय में समावेश होना चाहिए। इन सारी चीज़ों के माध्यम से भी विद्यार्थियों को पढ़ाया जाए। जब आप एनसीसी कराएँगे, स्काउट गाइड कराएँगे तो छात्र इसमें बिजी रहेंगे, इस, इससे उनका शारीरिक सौष्ठव बनेगा, अनुशासित रहेंगे। एनसीसी स्काउट गाइड में सबसे पहले अनुशासन सबसे पहले सिखाया जाता है, तो इसके माध्यम से स्टूडेंट अनुशासित रहना सीखेंगे, उनके चरित्र का निर्माण होगा। समाज सेवा के कार्य कराए जाएं। समाज सेवा के लिए उन्होंने कहा कि जो है स्काउट गाइड के माध्यम से या एनसीसी के माध्यम से ही गांव में जाकर वो स्वच्छता अभियान, स्कूल चलो अभियान, इस तरह के अभियान जो है बनाकर, मतदाता जागरूकता अभियान, इस तरह के अभियान बनाकर लोगों को जागरूक किया जा सकता है और उनमें अनुशासन की भावना, चरित्र निर्माण की भावना उत्पन्न की जा सकती है। तो आज के लिए इतना ही और इसके आगे हम लोग कल चर्चा करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।